हेलो गाइस, आज की वीडियो में passbook unboxing करेंगे और बताऊंगा कि ये passbook kese milta hai, ठीक है। और ये भी बताऊंगा अगर आपका passbook भर जाता है, ठीक है, एंट्रियों से, तो आपको कैसे मिलेगा नया passbook. तो चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर कर दें, लाइक ज़रूर करें। तो सबसे पहली बात ये आती है कि आपने अकाउंट कहाँ पर खुलवाया है, यानी कि एक जो है एक होता है स्टेट बैंक, और स्टेट बैंक का एक छोटी ब्रांच होती है जो कि बाहर से हम खुलवाते हैं, ठीक है। और अगर आपने बाहर से खुलवाया है तो आपको ये, अ, जो passbook है बाहर से ही मिलेगा और आपको bar code लगाने के लिए आपको मेन ब्रांच में ही जाना होगा, ठीक है, समझ गए। पहली बात जिन्होंने बाहर से खुलवाया है। अब दूसरी बात समझते हैं जिन्होंने मेन ब्रांच से खुलवाया है अकाउंट, यानी कि ब्रांच में जाकर ही, तो आपको ब्रांच में ही मिलेगा। और कहाँ मिलेगा, जहाँ पर ये bar code लगता है वहीं पर आपको ये SBI का passbook मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपका भर गया है, ठीक है, आपको पिछला passbook दिखाना पड़ेगा, ठीक है। और मेरे पास ये पुराना passbook था और ये नया passbook मैं लेकर आया हूँ। ये देखिए मेरी एंट्री से ये पूरी भर चुकी है इधर, ठीक है, ये पूरी भर गई है। तो आप समझ गए किस तरीके से passbook मिलता है। अगर आपने मेन ब्रांच में खुलवाया है जहां पर bar code लगता है वहीं पर ही जाकर आप ले सकते हैं। अब ये इम्पोर्टेंट बात मैं बताने जा रहा हूँ, वो ध्यान से सुनना। कुछ कुछ ब्रांच में, कुछ कुछ ब्रांच में जो है आपको एक फॉर्म दे दिया जाएगा और उस पर आपको passbook इशू करने का, अ, ऑप्शन होगा, यानी कि passbook इशू करने का एक, अ, कॉलम होगा, उस पर आपको टिक करना होगा, ठीक है। कुछ कुछ बैंकों में, हाँ मेरे बैंक में नहीं है, लेकिन कुछ कुछ बेंच बैंकों में मैं दूसरे, अ, ब्रांच में जाकर कोई फॉर्म अगर मिलेगा passbook इशू करने वाला तो मैं वो लाकर ज़रूर, अ, भरवाऊंगा, यानी कि भरूंगा और आपको सिखाऊंगा, ठीक है, समझ गए। तो इस, इस तरीके से आप passbook मिलता है। अगर आपका जो है क्या कहते हैं, अ, passbook अगर आपका भर गया है और आप जाना चाहते हैं बैंक, तो अगर आपको फॉर्म मिलता है ना बैंक का, तो आप हमें ज़रूर कमेंट में बताएं कि भाई हमें फॉर्म मिला है, और फॉर्म का नंबर बता दें, या फिर आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर मेल भी कर सकते हैं, अ, उस फॉर्म का पीडीएफ, ठीक है। तो मैं, मैं निकाल कर भरवाऊंगा। लेकिन वैसे आसानी होता है, अ, क्या कहते हैं पास, passbook का फॉर्म भरना, ठीक है। क्या करना होता है, सब कुछ लिखा होता है, बस passbook वाले कॉलम पर आगे टिक लगाना होता है, ठीक है। मैं आपको मोबाइल पर दिखा देता हूँ किस तरीके का passbook होता है, यानी कि passbook का फॉर्म रीइशू करने का। देखिए ये इस तरीके का होता है, ठीक है, इस तरीके का फॉर्म मिल सकता है आपको, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर, अ, भरने के लिए दिखाया भी गया है, तो इस तरीके का आपको मिल सकता है passbook फॉर्म। वैसे अगर आपको मिलेगा तो आप हमें वो, अ, अ, क्या कहते हैं मेल कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा कि पा-, एक नया passbook kese milta hai ब्रांच से या फिर छोटी ब्रांच से, ठीक है। तो इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और मिलते हैं अगली वीडियो में कोई और नए topic के साथ।